नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमरीश, स्वागत है आप सभी का Mahatmaji Technical में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम रेलवे में tt ki job कैसे लें। इसका कंप्लीट डिटेल आज के इस वीडियो में मैं करूंगा, शुरू से लेके एंड तक जितने भी प्रोसीजर हैं वो सारे। तो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अभी तक आपने कविताओं की दुनिया मोटिवेशनल कोट्स एक चैनल है जिसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों tt का जो फुल फॉर्म है वो है ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर। इसे ticket collector के भी नाम से जाना जाता है। भारतीय रेलवे विश्व की फोर्थ लार्जेस्ट नेटवर्क है। सबसे पहले यूनाइटेड स्टेट्स है, फिर चाइना, फिर रशिया, उसके बाद इंडिया आता है। तो ये स्वाभाविक है कि जब इतना लार्ज स्केल में ये प्लेटफॉर्म है जिसमें डेली लॉट्स ऑफ गुड्स एक स्टेट से दूसरे स्टेट्स या दूसरे स्टेट से तीसरे स्टेट्स जब ऐसे ट्रांसपोर्ट होते हैं, पैसेंजर्स जाते हैं आते हैं लाखों की तादाद में, तो इसमें इनका चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए tt ki job select की गई है। ये ग्रेड सी कर्मचारियों में आते हैं जिसका चयन रेलवे रिक्रूटमेंट कंट्रोल बोर्ड करता है और ये ग्रेड सी में है तो इसके अंडर में जो क्लर्क हो गए, स्टेशन मास्टर हो गए या फिर ticket collector हो गए, ये सारे आते हैं। जो इसकी एलिजिबिलिटी है, आप इसे कंडीशन कह लीजिए, वो मैट्रिक पास है और आपके मार्क्स जो हैं वो फिफ्टी परसेंट आने चाहिए। जो इसके एग्जामिनेशन होते हैं उसमें क्या क्या सब्जेक्ट हैं वो मैं आपको बताता हूँ। पहला जर्नल अवेयरनेस, दूसरा अर्थमेटिक, तीसरा टेक्निकल एबिलिटी, चौथा रीजनिंग एबिलिटी और फिफ्थ जर्नल इंटेलिजेंस। अब मैं सबको स्पेसिफाई भी कर देता हूँ कि जो जर्नल अवेयरनेस है ये टॉपिक कवर करता है current affairs, financial and economical news, books और ऑथर के बारे में, कौन से अवार्ड्स हुए, साइंस, हिस्ट्री, स्पोर्ट्स, ज्योग्राफी, इन सब पे। नेक्स्ट है अर्थमेटिक। इसमें मैथमेटिकल से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस होंगे, जैसे फ्रैक्शन हो गया, गुना, भाग, L C M, H C F, ratio and proportion, time, distance, work, percentage निकालना, मेजरमेंट या फिर एल्जेब्रा, ये सारे क्वेश्चंस आपको इसमें मिलेंगे। थर्ड है टेक्निकल एबिलिटी। इसमें बेसिकली होता क्या है, वो आपसे कुछ ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं जिसमें आपका माइंड का टेस्ट हो, जो काफ़ी पेचीदे क्वेश्चंस होते हैं उसको आप किस तरीके से सॉल्व कर सकें। वो आप फेसबुक या फिर यूट्यूब पे देखते होंगे वीडियोस की I S में, रेलवे में पूछे गए ऐसे दस सवाल जो आपको चौंका देंगे। तो ऐसे ही कुछ ऐसे सवाल होते हैं जिसे चौंकना तो अलग, लाइक थोड़ा पेचीदा होता है वो क्वेश्चन जिसे आपको सॉल्व करना होता है। और नेक्स्ट है रीजनिंग एबिलिटी। लाइक इसमें वो चेक करते हैं कि आप किसी भी विषय को किस तरीके से सोच पाते हैं, अगर आपके सामने कोई समस्या आती है तो उसको आप किस तरीके से हैंडल करते हैं। इसके अंदर दो पैटर्न होते हैं, एक एक वर्बल और एक दूसरा नॉन वर्बल। वर्बल में आता है number and alphabet series, coding decoding, blood relation, age calculation, ये सारी चीज़ें। एंड नॉन वर्बल में आता है मिरर इमेज, क्यूब, सेट्स।
और नेक्स्ट है जनरल इंटेलिजेंस। इसमें आपके आसपास की घटनाओं के बारे में, नेशनल और इंटरनेशनल जो न्यूज़ करंट में चल रहा होता है उस सिचुएशंस में आपसे पूछते हैं और आपसे आपकी राय चाहते हैं। और ticket collector बनने के लिए जो एज लिमिट है वो है अठारह से सत्ताईस साल के बीच में। इसका जो सिलेक्शन का पड़ाव है वो तीन कैटेगरी में बांटा गया है। पहला है रिटन एग्जामिनेशन, दूसरा है plus personal interview and document verification और तीसरा है मेडिकल। और दोस्तों इनकी जो सैलरी है अभी at present fifty two hundred to twenty thousand two hundred के बीच में है। बाकी उसके अलावा इनको provident fund, gratuity, medical facilities, free railway passes और भी बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। बट अगर आप सोचते होंगे कि ये जॉब बहुत ही आसान है, तो मैं आपको एक एग्जांपल से बताना चाहता हूँ कि हम सोचते हैं ना कि भाई गार्ड की जॉब यार बहुत टफ होती है, भाई दिन भर बैठना ना बहुत मुश्किल का काम है। वैसे ही यार अगर आप सोचते हैं कि रेलवे में घूमना, ट्रैवल करना बड़ा आसान है, तो ये बहुत मुश्किल का काम है। आप एक दिन जब जाते हैं ट्रैवलिंग के लिए तो बहुत थक जाते हैं और इनका पूरे दिन भर का काम रहता है। बहुत सारे लोगों से इनका सामना होता है, कभी लड़ाई हो गई किसी की, बहुत सारी प्रॉब्लम आ जाती है बीच में। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि इनमें सबसे बड़ी चीज़ है सहजता और सत्यता। सत्यता का मतलब है ट्रुथ। तो इन चीज़ों का प्रमाण रखना बहुत ज़रूरी है और ऐसी चीज़ें अगर आप अवॉइड करते हैं तो I am sure बहुत आगे तक जाएंगे। तो ये थी सारी चीज़ें ticket collector के रिगार्डिंग। इनसे जुड़ी हुई कोई भी चीज़ हो तो आप इनकी official website R R C B dot G O V dot in पर जाके सारी डिटेल्स ले सकते हैं कि एग्जामिनेशन कब है, कब फॉर्म मिलेगा, कहाँ सबमिट करना है। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो मुझे आप इंस्टाग्राम पर कमेंट करके ज़रूर बताइए और आप मुझसे वहाँ भी जुड़ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।